राम राम दोस्तों, cook with shilpa में आप सबका स्वागत है। बच्चों के लिए कुछ मीठा बनाना है तो चलिए लड्डू बनाते हैं। सबसे पहले शक्कर डालेंगे। यहाँ पर मैंने डेढ़ ग्लास शक्कर ली है, उसमें एक ग्लास पानी डाला है। अब इसे अच्छी तरह से मिला लेते हैं। शक्कर जो है पानी में अच्छी तरह से घुल मिल जानी चाहिए। उसके बाद जो है हम चाशनी को चेक करेंगे। एक तारी चाशनी जो होती है उस टाइप की चाशनी हमें चाहिए। ये देखिए, यहाँ पर चेक करते हैं, ये चाशनी जो है एक तारी यहाँ पर बन गई है, जो लास्ट का डॉट गिर रहा है। और हाथ से भी इस तरह से चेक करने के बाद आप देख सकते हैं चाशनी रेडी है। गैस बंद करेंगे और इसे ठंडी होने के लिए साइड में रखेंगे। तब तक आगे की प्रोसेस करते हैं। दूसरी कढ़ाई गैस पर रखी है, जिसमें डाला है एक बड़ा चम्मच गाय का घी और इसे थोड़ा सा पतला करेंगे। फिर उसके बाद हम इसमें डालेंगे सूजी। तो यहाँ पर जिस ग्लास से हमने शक्कर ली है डेढ़ ग्लास, उसी ग्लास से दो ग्लास सूजी ली है। यहाँ पर मैंने बारीक वाली सूजी यूज़ की है, आप बड़ी वाली सूजी है तो वो भी ले सकते हैं या फिर उसे थोड़ा सा मिक्सर में पीस कर भी ले सकते हैं। अब इसे भूनेंगे। इसे भूनने के लिए सात से आठ मिनट का टाइम लग जाएगा। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे भूनेंगे। और एक बात, अगर गैस की फ्लेम फुल हुई तो ये कढ़ाई को चिपक जाएगा और जल जाएगा, इसलिए लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसे भूनना है। सात से आठ मिनट तक भूनने के बाद जो है सूजी का कलर भी काफ़ी बदल गया है और सूजी भूनकर तैयार है। अब इसमें डालना है सूखा नारियल, जिसे पीस कर लिया है। दो ग्लास सूजी ली है तो उसके साथ एक ग्लास सूखा नारियल लिया है। अब इसे अच्छी तरह से सूजी में मिक्स करेंगे। बस गैस दो मिनट के लिए ऑन रखेंगे, उसके बाद गैस बंद करेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छी तरह से मिलाते रहेंगे, क्योंकि कढ़ाई गर्म होती है इसलिए इसे मिलाते रहना है ताकि ये कढ़ाई को ना चिपके। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सूजी और नारियल बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं और परफेक्टली भूनकर भी तैयार है। गैस पहले से ही बंद किया है, अब इसे ठंडा होने देंगे। यहाँ पर जो है चाशनी भी ठंडी हो गई है और सूजी भी ठंडी हो गई है। चाशनी मैं आपको यहाँ पर भी चेक करके दिखाऊंगी। ठंडी चाशनी होने के बाद भी उसका टेक्सचर इस तरह का होना चाहिए, वो एक तारी ही रहनी चाहिए। अब इसमें हम डालेंगे फ्लेवर के लिए एक चम्मच इलायची पाउडर। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। अच्छे से इलायची को मिक्स करने के बाद हम इसमें डालेंगे चार बड़े चम्मच घी। घी को मैंने पतला करके लिया है यहाँ पर और वो डाल दिया है। अब इसे भी अच्छी तरह से चाशनी में मिला लेते हैं।
ये देखिए, घी भी अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो गया है। अब इसमें डालना है सूजी। सूजी और नारियल जो हमने भून कर रखा है वो हम इस तरह से डाल देंगे। एक साथ सारी सूजी और नारियल डाल देना है। फिर उसके बाद इसे अच्छी तरह से चाशनी में मिक्स करना है। अच्छी तरह से मिक्स कीजिए, उसके लिए चार से पाँच मिनट का टाइम लग जाएगा अच्छे से मिक्स करने में। और फिर उसके बाद जो है इसे हम ढक के साइड में रखेंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। दस से पंद्रह मिनट में ये आराम से सेट हो जाएगा। फिर उसके बाद हम इसके लड्डू बनाएंगे। ये देखिए, चाशनी अच्छी तरह से मिक्स हो गई है सूजी और नारियल में। अब इसे ढककर साइड में रखते हैं। यहाँ पर जो है पंद्रह मिनट हो गए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं सूजी और चाशनी पूरी तरह से एक हो गई है। ये देखिए, इस तरह से गुठलियाँ भी बनी है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसमें जो गुठलियाँ बनी है उसे अच्छी तरह से मैश करेंगे यानी तोड़ेंगे। ये देखिए, इस तरह से ये बड़े आसानी से बनता है। ये आपको ड्राई दिख रहा है लेकिन इसके लड्डू जो है बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। आप बस आगे देखते जाइए। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब लड्डू बांधेंगे। तो इस तरह से जिस साइज़ का लड्डू आप बांधना चाहते हैं उस हिसाब से आपको ये लेना है और फिर दोनों हाथ की मदद से इस तरह से लड्डू बांधने हैं। ये देखिए, एक लड्डू बनकर तैयार है। अब इसी तरह से सारे लड्डू जो है वो बांध कर ले लेने हैं। बहुत आसानी से बनते हैं। इसे बनाने का तरीका बहुत सिंपल है और बच्चों को बहुत पसंद आएंगे। बाहर का कुछ खिलाने से तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे ये लड्डू हैं जो आप बहुत इजीली घर पे बना सकते हो। इसके लिए बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स यानी साहित्य भी नहीं लगेगा और बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और इसे बनाने की जो प्रोसेस है वो भी बहुत सिंपल है। आपने तो देख ही लिया है, तो आप भी ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। बच्चों के लिए ये सूजी नारियल घी के लड्डू जो बहुत फास्ट बनते हैं, बहुत टेस्टी बनते हैं। दस से पंद्रह दिन तक आप इसे बनाकर आराम से रख सकते हैं और खा सकते हैं। यहाँ पर आपको मैं ये भी दिखाऊंगी कि लास्ट तक लड्डू जो है कैसे बने हैं। तो ये आखिरी लड्डू जो है वो भी मैं आपको यहाँ पर बनाकर दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये कितना अच्छा बना है, कितना परफेक्ट बना है। ऐसे ही लड्डू ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। और एक बात, यहाँ पर मैं आपको लड्डू तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा बना है और कितना सॉफ्ट बना है। तो क्या आप भी ऐसा ज़रूर करेंगे? अपने बच्चों के लिए घर पे लड्डू बनाएंगे या बाहर का मैदे से बना हुआ कुछ उन्हें खिलाएंगे? ये आप पर डिपेंड करता है आप क्या करेंगे। बनाएंगे ना?